जलापुर्थे योजनाव में पंपिंग स्टेशन वना नदी के पात्र के बात की हिस्से में रेट का बान बना कर जलभंडा रन्दबान का निर्मान किया गया इस बान को रेती माफिय द्वारा शतिग्रस किया जारा है उप्रोक विशे के संबन में पुलिस में यह शिकायत दर्स की गई है शिलापूरती यूशनाव की तहट नगर परीशे द्वारा पंपिंग स्टेशन से शेहर को पानी की आपूरती की जाती है पंपिंग स्टेशन की पीछे वना नदी की पात्र में पानी को सप्लाई करने के लिए नगर परीशे द्वारा एक अस्थाई कच्चे बान का निर्मान किया गया था लेकिन पिछले कई दिनों से इस जगह पर रेट के अवैद निकासी के कारण नदी के तल में कुछ स्थानों पर गड़े पड़ गए है साथ ही नदी के तेल की उत्तर भाग में नदी के पात्र से लगातार रेत के निकाले जाने के कारण पानी का प्रवाह बदल गया है इसी तरह नगर परिशत द्वारा बनाएगे अस्थाई बान शतिग्रस हो रहे है और शेत्र में परियाब जल भंडारन नहीं हो रहा है इससे शहर में पानी की आपूरती करना मुश्किल हो रहा है भले ही नदी से रेत निकाले की मनाई है लेकिन वो लोग अपनी मनमरसी करने से बास नहीं आ रहे है नगर परिशत कर्मचारी को भी धमकाया जारा है हाला कि उपरोग घटना की गंभीरता को देखते हुए यह अनरोद किया जाता है कि शेतर में रेत निकाले वालों के खिलाफ कानूनिक कारवाई की जाए ताकि शहर की जलापूरती बाधित नहों इस प्रकार का क्यापन नगर पाली का द्वारा विधायक समीर कुनावार उप्विभागे अधिकारी हिंगन घाट पलिस स्टेशन हिंगन घाट को दिया गया बीसेन न्यूस के लिए हिंगन घाट से रवी ये नोरकत की रिपोर्ट